थाना क्षेत्र के जत्तरगढ़ी निवासी सत्रह वर्षीय सूरज गोप की हत्या में शामिल चार आरोपी को Bharno पुलिस ने गिरफ्तार कर मंगलवार को जेल भेज दिया। आरोपियों में आमलिया पीपा टोली निवासी विश्वनाथ उरांव, बौना उर्फ बुतरू, पुंटू उरांव और जॉर्ज तिर्की शामिल है। भरना थाना क्षेत्र में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर थाना प्रभारी कृष्ण कुमार तिवारी ने बतलाया कि सत्रह मई को सुकरहुट्टू गांव के मंदरवा गढ़ा में कुआं से एक युवक का शव मिला था, जिसकी पहचान जत्तरगढ़ी निवासी सूरज गोप के रूप में किया गया है। सूरज की हत्या कर कुएं में फेंका गया था। हत्या को लेकर सूरज के रामेश्वर गोप द्वारा Bharno थाने में आरोपियों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। प्रभारी ने बताया कि आरोपियों के धरपकड़ के लिए एस पी गुमला के निर्देश अनुसार एक टीम का गठन किया गया है। अनुसंधान के क्रम में पता चला कि सभी आरोपी भागकर आसाम के सीमा क्षेत्र पश्चिम बंगाल के बिरपाड़ा चले आए हैं। Bharno थाना के एस आई सरहू उरांव और सत्यम गुप्ता द्वारा तीन दिनों के अथक प्रयास के बाद बंगाल पुलिस के सहयोग से पकड़कर विश्वनाथ बौना उर्फ बुतरू और पिंटू उरांव को Bharno थाना लाया गया। जॉर्ज सिक्की पहले से ही गांव आ गया था। इसके साथ ही इसी वर्ष वह मैट्रिक की परीक्षा लिखी थी। उसी स्कूल में सिलवंती नामक एक लड़की भी पढ़ती थी। ये लड़की मृतक सूरज से भी बात करती थी और जॉर्ज से भी बात किया करती थी, लेकिन जॉर्ज को सूरज से लड़की का बात करना रास नहीं आता था। आगे चलकर लड़की जॉर्ज के लिविंग रिलेशनशिप में रहने लगी। फिर लड़की मृतक सूरज से मोबाइल में बात करना जारी रखा, जो जॉर्ज को काफी नागवार गुजरा। इसके बाद जॉर्ज द्वारा अपने सहयोगियों से मिलकर सूरज को मौत के घाट उतारकर पश्चिम बंगाल के बिरपाड़ा सभी साथियों के साथ भाग लाया गया।
तो सुकरहुट्टू के पास एक माधवागढ़ जगह है, जहां हमें सूचना मिली कि एक युवक का शव कुआं में डाल कर मार कर फेंका हुआ है। इसका सत्यापन के लिए हम लोग जब वहाँ गए तो एक युवक का लाश था, उसको निकाला गया, जिससे पता चला कि विगत पंद्रह तारीख को कुछ लोगों के साथ उसका कहा सुनी हुआ था किसी बात को लेकर, जिसमें तीन नामजद लोगों का नाम दिया गया था कि उन लोग से इस युवक का सूरज गोप का लड़ाई झगड़ा हुआ था और उन्हीं लोगों पर शक था कि इन लोग मारे हो सकते हैं उनको और एक दो अज्ञात लोग। इस संबंध में कार्रवाई करते हुए सभी लोगों के बारे में पता किया गया तो पता चला कि वो लोग भागकर बीरपाड़ा थाना अंतर्गत पश्चिम बंगाल में, जो शायद बॉर्डरिंग एरिया भी है असम या भूटान का, वहाँ पर चले गए थे ये लोग। तो वहाँ पर एक एस पी महोदय के आदेशानुसार एक टीम गठित करके वहाँ पर भेजा गया। तो वहाँ पर तीन युवक को गिरफ्तार किया गया बीरपाड़ा थाना के सहयोग से, और एक युवक जो जॉर्ज था वो भागकर वापस अपने घर आ गया था, जिसे कल रात्रि बीती हुई रात्रि को गिरफ्तार किया गया उनके घर से, और तीन युवक को सही सलामत यहाँ असम से यहाँ लाया गया, जिन्हें अग्रतर कार्रवाई के लिए माननीय न्यायालय भेजा जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए gn bharat.
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।